नमस्ते दोस्तों, आज हम लोग सेकंड प्रॉब्लम करेंगे टेलर्स और laurent series के ऊपर। तो ये फंक्शन क्या कह रहा है क्वेश्चन में कि हमें टेलर और laurent series निकालनी है इस फंक्शन की। इसके लिए तीन रीजन दिए हैं, एक mod z less than two, mod z two और थ्री के बीच में, और मॉड z three से ज्यादा। तो चलिए सबसे पहले हम लोग अपना जो फंक्शन है उसको थोड़ा सा सॉल्व करेंगे। तो इसको हम लोग लिखेंगे, जब थोड़ा सा हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो z square plus five z plus six z square minus one, सही है, z square plus two z plus three z five z plus six. अब वन से करेंगे तो z square plus five z plus six, तो ये z square से z square cut गया, ये आया माइनस फाइव जेड, ये हो गया माइनस सेवन। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं one minus five z plus seven upon z square plus five z plus six. कुछ नया नहीं किया हम लोगों ने, इसको मल्टीप्लाई किया और इसको थोड़ा सा सॉल्व किया। अब इसको थोड़ा सा हम लोग पार्शियल फ्रैक्शन में लिखेंगे, तो इसके लिए माइनस फाइव, इसको भी हम लोग आपको सॉल्व करके मैं बता देता हूँ कैसे सॉल्व करेंगे। वैसे जब मैं इंटीग्रेशन पढ़ाऊंगा तो आपको ये चीज बहुत अच्छे से पार्शियल फ्रैक्शन के बारे में बताऊंगा। तो देखिए इसको, ये हमारा दिया हुआ है z plus two z plus three, इसको हम लोग लिख सकते हैं a z plus two plus b z plus three, ठीक है। अब देखिए a हमें निकालना है, a निकालने के लिए हम z जब माइनस टू पुट करेंगे तो हम लोगों का a निकलेगा। तो माइनस टू यहाँ पे पुट करेंगे, तो माइनस टू जब यहाँ पे पुट करेंगे तो आएगा minus ten plus seven minus three, और यहाँ पे माइनस टू प्लस थ्री तो आया वन। ये जब हम लोग इंटीग्रेशन में पार्शियल फ्रैक्शन पढ़ेंगे तो मैं आपको इसको बहुत अच्छे से बताऊंगा। अब b कैसे निकालेंगे, अब b निकालने के लिए माइनस थ्री पुट करेंगे। तो माइनस यहां से क्या करते हैं, जब भी किसी टर्म के कोफिशिएंट को निकालते हैं तो उस टर्म को छुपा देते हैं और बाकी में वो वैल्यू पुट कर देते हैं। अब जैसे हमें b की निकालनी है तो माइनस थ्री पुट करेंगे, माइनस थ्री जब पुट करेंगे तो हम इस वाले टर्म को छुपा देंगे। तो जब इसको छुपाएंगे तो ये आएगा minus fifteen plus seven, minus fifteen plus seven हुआ माइनस एट, और यहाँ पे minus three plus two minus one, ठीक है। तो ये हम लोगों का फंक्शन क्या आ गया, a आया हमारा माइनस थ्री, तो थ्री z plus two, ठीक। और b हमारा क्या आया, ये है माइनस थ्री है ये बच्चों, minus three z plus two plus eight z plus three, ठीक। तो यानी कि हम लोगों का जो फंक्शन एफ जेड है वो क्या आया, वो आया one plus three z plus two minus eight z plus three, ठीक। ये हम लोगों का फंक्शन आ गया। अब इसको हम लोग एक्सपेंड कर सकते हैं अपने प्रेफर्ड रीजन जो दिया हुआ है। तो पहला रीजन पहला रीजन लेते हैं हम लोग, जो है mod z less than two, ठीक है। चलिए इसको एक्सपेंड करेंगे हम लोग। तो जो हम लोगों का फंक्शन एफ जेड है one plus three z plus two minus eight z plus three, तो बेसिकली हम लोगों का टारगेट क्या रहता है, वन प्लस एक्स का इनवर्स और वन माइनस एक्स का इनवर्स बनाना होता है, ठीक है। तो क्या करते हैं हम लोग, जैसा मैंने आपको पिछले वीडियो में ही बताया था कि सबसे बड़ा टर्म हम लोग बाहर निकालेंगे एज अ कॉमन, कहां से, डिनोमिनेटर से। क्यों? क्योंकि हम लोगों को सीरीज कन्वर्जेंट एक्सपेंड करनी है। तो उसके लिए कैसे हम लोग बड़ा टर्म डिसाइड करेंगे, फिगर को ड्रॉ करके। तो इसको कुछ नहीं करना, बहुत आसानी से अगर आप फिगर से समझेंगे तो ये आपको चीज बहुत क्लियर हो जाएगी। तो एक सर्कल बनाया जिसका रेडियस है टू, ठीक है, और जो z है वो इसके अंदर है, यानी कि z कहाँ पे है, z हमारा इसके अंदर है। तो अब हम लोग यहां से डिसाइड कर लेंगे कि कौन सा बड़ा टर्म है। तो z यानी कि कहाँ है हमारा, z ये है, ठीक। अब देखिए इसको, वन प्लस थ्री कौन बड़ा है, z या टू? टू भैया बाहर है और z हमारा सर्कल के अंदर है, तो कौन बड़ा हुआ, टू। तो टू को बाहर निकालेंगे तो ये हुआ one plus z by two minus eight. अब यहां पे देखिए z और थ्री में कौन बड़ा है भैया, जब z हमारा टू से छोटा है तो थ्री से भी ऑटोमेटिकली छोटा ही होगा, तो three one plus z upon three, ठीक। तो अब इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, एफ जेड हमारा हुआ one plus three by two one plus z by two की power minus one minus eight by three one plus z upon three की पावर माइनस वन, ये आया। अब हम लोगों को ये वाले एक्सपेंशन पता है कि जब वन प्लस एक्स की पावर माइनस वन हो तो कैसे एक्सपेंड करते हैं, one minus x plus x square minus x cube, ऐसे एक्सपेंड करते चले जाते हैं। वैसे ही हम लोग इसको एक्सपेंड करेंगे। तो देखिए f z is equal to one plus three by two One minus z upon two plus z upon two का whole square minus z upon two का होल क्यूब, और ऐसे चलता चला जाएगा। फिर minus eight upon three one minus z by three plus z upon three का whole square minus z upon three का होल क्यूब, और ये ऐसे ऐसे सीरीज चलती चली जाएगी। तो एफ जेड हमारा ये क्या हो गया, one plus three by two summation n equal to zero से इनफाइनाइट माइनस वन की power n z upon two की power n minus eight by three summation n equal to zero से इनफाइनाइट माइनस वन की power n z upon three की पावर n की होल पावर n। क्या किया हमने, जो इतना बड़ा एक्सपेंशन था उसको समेशन के रूप में लिख दिया। अब यहाँ पे अगर आप टू पुट करेंगे तो आएगा वन जेड अपॉन टू का होल स्क्वायर, जो कि ये टर्म आ गया। वन पुट करेंगे तो minus one z upon two ये आ गया। जब एन जीरो पुट करेंगे तो आएगा हमारा वन। ठीक है, उसी प्रकार हमने इसको भी किया। तो एफ जेड हमारा, अगर हम इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई में वे में लिखें तो summation n equal to zero से इनफाइनाइट, इन दोनों से कॉमन ले लेंगे, माइनस वन की पावर एन भी कॉमन ले लेंगे, अंदर होगा थ्री अपॉन टू की पावर एन प्लस वन, ठीक है, थ्री टू की पावर एन प्लस वन, और यहाँ पे माइनस एट थ्री की power n plus one, z की पावर एन, जेड की पावर एन कॉमन है, बाहर निकाल लेंगे। तो ये हम लोगों का फंक्शन का एक्सपेंशन आ गया, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। ठीक है, अब दूसरा रीजन देखते हैं। दूसरा रीजन हमारा दिया हुआ है टू मॉड जेड थ्री। ठीक, अब इसको एक्सपेंड करना है तो एफ जेड हमने क्या निकाला हुआ है, one plus three z plus two minus eight z plus three. हमने कहा सबसे बड़ा टर्म निकालने के लिए क्या करेंगे, फिगर को ड्रॉ करेंगे। तो एक सर्कल है जिसका रेडियस टू है और एक सर्कल है जिसका रेडियस थ्री है। ये थ्री रेडियस है इसका और इसका टू रेडियस है, और z to और थ्री के बीच में है, यानी कि इस यहां पे। ये कौन सा रीजन है, ये z का रीजन है। तो z हमने मान लिया, z हमारा ये रहा। अब आप खुद देखिए, वन प्लस सबसे बड़ा टर्म निकालना है डिनोमिनेटर से, तो z और टू में कौन बड़ा है, टू भैया यहाँ पे है और z जो है वो टू जो सर्कल है जिसका रेडियस टू है उसके बाहर है, तो z बड़ा हुआ तो z को बाहर निकालेंगे, z one plus two upon z, ठीक है। अब माइनस एट z और थ्री में, अब थ्री हमारा जो सर्कल है जिसका रेडियस थ्री है उसके अंदर पॉइंट z आ रहा है, अब इसको आप भूल जाइए, अब थ्री और z को देखिए तो कौन बड़ा हुआ, थ्री बड़ा हुआ, तो थ्री को बाहर निकालेंगे और ये क्या हुआ हमारा, थ्री को बाहर निकाला तो one plus z by three, ठीक। अब देखिए इसको, f z is equal to one plus three upon z one plus two upon z की whole power minus one minus eight by three one plus z upon three की होल पावर माइनस वन, ठीक है। अब देखिए इसको एफ जेड, अब इसको एक्सपेंड कर रहे हैं, one plus three upon z, कैसे एक्सपेंड करेंगे, अभी हम लोगों ने ऊपर सीखा, one minus two upon z plus two upon z का whole square minus two upon z का होल क्यूब, सही जा रहे हैं हम लोग, one minus two upon z plus two upon z का होल स्क्वायर, और ऐसे चलता चला जाएगा। यहाँ पे माइनस एट अपॉन थ्री, इसका हम लोगों ने एक्सपेंशन अभी ऊपर निकाला हुआ है तो लिख देते हैं सीधे minus eight upon three summation, ये वाला जो है ये हम लोगों का कौन सा एक्सपेंशन है कि one plus z upon three का होल पावर माइनस वन, और ये दिया भी हुआ है one plus z upon three का, वही एक्सपेंशन है, तो इसको हम लोग एज it is लिखे दे रहे हैं माइनस वन की पावर एन। अगर आपको ये अनकंफर्टेबल लगे स्टेप तो आप फिर से अपने कॉपी में इसको आप सॉल्व कर लीजिएगा, z upon three का होल पावर एन, ठीक। तो एफ जेड हमारा क्या हुआ, one plus three upon z summation n equal to zero से इनफाइनाइट माइनस वन की power n two upon z की होल पावर एन, सही कर रहे हैं हम लोग, ये हम लोगों ने निकाल लिया है, minus eight by three summation n equal to zero से इनफाइनाइट माइनस वन की power n z upon three की होल पावर एन। अब इसको थोड़ा सा अगर हम, वैसे यहाँ पे आंसर आ गया हम लोगों का, मैं इसको थोड़ा सा और वैसे देखें तो लिख सकते हैं summation n equal to zero से इनफाइनाइट माइनस वन की पावर एन अंदर थ्री टू की पावर एन अपॉन z की पावर एन प्लस वन, ठीक है। Summation n equal to zero से इनफाइनाइट और माइनस वन की पावर एन, यहाँ दोनों से कॉमन ले लिया हमने, तो ये थ्री और टू की पावर एन और ये z की पावर एन है, इसमें एक z और हो गया तो z की power n plus one minus eight z की power n upon three n plus one, ठीक है, माइनस थ्री थ्री और थ्री की पावर एन। तो ये आ गया हम लोगों का दूसरे का एक्सपेंशन। यानी कि जब हम लोगों ने टू से थ्री के बीच के रीजन में हम अपने फंक्शन एफ जेड को एक्सपेंड करेंगे तो वो एक्सपेंशन क्या आएगा, वो ये आएगा। अब बोर्ड छोटा है तो मैं आपको ये रब करके थर्ड रीजन के बारे में एक्सप्लेन करता हूं। ओके, अब ये थर्ड रीजन के ऊपर हम लोग बात करते हैं। वो क्या दिया हुआ है, mod z greater than three, ठीक है। फंक्शन है हमारा f z is equal to one plus three z plus two minus eight z plus three, ये दिया हुआ है। तो क्या करेंगे, एक सर्कल बनाएंगे जिसका रेडियस है थ्री, ठीक है, और ये z हमारा बाहर का दिया हुआ रीजन क्योंकि लिखा हुआ है। तो अब आप खुद सोचिए कि z बड़ा है कि थ्री बड़ा है, ऑब्वियस सी बात है z बड़ा है हम लोगों का। तो जब हम लोग वन और टू में सबसे बड़ा टर्म देखेंगे, जो z three से बड़ा है तो टू से ऑटोमेटिकली बड़ा है, तो z को बाहर निकालेंगे तो one plus two upon z और इधर माइनस एट, z और थ्री में z हमारा सर्कल के बाहर है और जो थ्री है वो सर्कल के ऊपर है, तो कौन बड़ा हुआ, z। तो z को बाहर निकाला तो one plus three upon z, ठीक है, ये आया। अब देखिए f z is equal to one plus three upon z one plus two upon z की पावर माइनस वन, ये ऊपर ले गए, minus eight upon z one plus three upon z की होल पावर माइनस वन। अब देखिए f z is equal to one plus three upon z one minus two upon z plus two upon z का whole square minus two upon z का होल क्यूब, ऐसे चलती चली जाएगी। ये किसका एक्सपेंशन है, इसका, और minus eight upon z one minus three upon z plus three upon z का whole square minus three upon z का होल क्यूब प्लस, ऐसे ही करती चली ये चली जाएगी। अब देखिए एफ जेड को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, और one plus three upon z summation n equal to zero से इनफाइनाइट माइनस वन की पावर एन अपॉन टू की टू अपॉन जेड की पावर एन। देखिए माइनस एट अपॉन जेड, मैं तेजी से इसलिए इसको आपको बता रहा हूं क्योंकि जो स्टेप है वो मैं लिखता ही चला जा रहा हूं, जिससे आपको रिलेटेबल है तो आप समझते चले जाएंगे। तो summation n equal to zero से इनफाइनाइट माइनस वन की power n three upon z की होल पावर एन, समेशन हम लोग सीख चुके हैं। तो बस अब हम लोगों का आंसर आ गया one plus summation n equal to zero से इनफाइनाइट माइनस वन की power n Z की पावर n, ये z, z की power n plus one, z की पावर n और ये z, तो z की पावर n plus one, तो z की पावर n plus one को भी कॉमन ले लेते हैं। तो अब अंदर क्या बचा, थ्री टू की power n minus eight three की पावर n, और ये आ गया हम लोगों का आंसर। और लीजिए हम लोगों ने ये टेलर्स और laurent series इस फंक्शन के हिसाब से इस रीजनों में हम लोगों ने एक्सपेंड करी। अभी मैं दो तीन वीडियो इसके ऊपर और आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग के बताऊंगा, तो अगर अगर आपको इसमें कहीं कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा। Thank you.